जीवन में अगर संघर्ष किया है तो सफलता मिलना तै है मित्रो और वही हुआ सिंग रास वाले बित्यों के साथ आने वाले नो दिन मातालश्मी प्रसंद हो चुकी हैं अभी तक आप लोग मिहनत कर रहे थे लेकिन सफलता नहीं मिल पा रही थी क्योंकि आपके रासी पर मात बढ़िया अब बना है उतना अच्छा पहले बना ही नहीं था लेकिन मित्रो आने वाले जो नो दिन है आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाओ देने वाले हैं मातालश्मी का आप लोगों के उपर लाब प्राप्त होने वाला है सो यह मातालश्मी ने शिंग रास वाले ब्यक्तियों पर अपना हाथ फेर दिया है जिस कारण मित्रो शिंग राजवाले ब्यक्तियों को अचानक लाब होगा इनके जीवन में बहुत भयंकर लाब होने वाला है इसलिए मित्रो एक बार सक्चे दिल से कमेंट सेक्शन में जैमालश्मी आवोज सिलखेगा क्योंकि म आपके रासी पर माता लचमी ने अपना हाथ फेरा है सोयम माता लचमी प्रसन हुई है और नौ दिनों के अंदर आपके रासी पर बहुत बड़ा लाब होने वाला है और आप अपने आखों से देखेंगे लाब इतना भयंकर होगा कि जीवन के सारे संकट खत्म हो जाएंग है और मित्रों ये बात हमारी आप लोग इस्टाम पेपर पर लिख कर रख लो क्योंकि मित्रों आने वाले नौदिन आपके जीवन में बहुत भयंकर लाब देने वाले हैं सोयम माता लचमी की क्रपा प्राप्त हो चुकी है क्योंकि मित्रों कल जब मैं जो इत्ती सास्त्र तो मैंने देखा सिंग रासी वाले बेक्ति अपने जीवन में मेहनत बहुत करते हैं लेकिन मित्रो सफलता नहीं मिल पा रही थी लेकिन मित्रो जब से माता लच्मी प्रसन हुई हैं और ये नव दिन हैं आपके जीवन में बहुत भयंकर लाब दे कर जाने वाली हैं अब मतलचमी और मादुर्गा की कृपा आपकी राशी पर हुई है सिंग राश वाले जितने भी बेक्ति थे इनके जीवन में अचानक लाब होने वाला है क्योंकि मित्रो कल जब मैं जोटी सास्त्र देख रहा था तो मैंने देखा सिंग राश वाले बेक्ति अपने जीवन में हो चुके थे और इनके जीवन में इतना संघर्स लिखा हुआ है कि महनत करने के बावजूद इन्हें सफलता नहीं मिलेगी लेकिन मित्रो जब से आपके राशी पर मातलचमी ने अपना हात फेरा है अब जाकर आप लोगों को लाब तुरंत मिलेगा और नव दिन जो ये आ जो आपकी बार मातलचमी ने अपना हात फेरा है ये पिछले कई सालों से आपके रासी पर इतना बड़ा हात नहीं फेरा गया था और मातलचमी जब प्रसंद हुई है आपके उपर तो आप लोगों को अचानक लाब दे कर जाएंगी और लाब कोई छोटा मोटा नहीं दें और बहुत ही भयंकर लाब देंगी और आपके जीवन में बहुत बड़े काम बन कर दिखेंगे और आप जिन कामों के पीछे मेहनत किया संघर्ष किया लेकिन सफलता नहीं मिल पा रही थी आप लोग मेहनत तो बहुत किया लेकिन आपका कोई भी काम बना नहीं था और वही काम मित्रो अब जाकर आप लोगों को बनते हुए नजर आएंगे आप लोगों ने जो पिछले सालों में मेहनत किया है जो आपके पिछले तीन साल बतीत हुई है उनमें जो मेहनत किया था आप लोगों ने आपको सफलता नहीं मिल पा रही थी तो उन छेत्रों में अब आप को सफलता मिलेगी तुरंत फोन आएगा आप लोगों को कुछ करना नहीं है आप लोगों ने अगर पिछले तीन सालों में कोई बड़ी मेहनत किया था संगर्स बहुत किया था जिसका फल आप लोगों को नहीं मिला था रिजल्ट अच्छा देखने को नहीं मिला था, मेहनत तो कर दिया था, लेकिन सफलता नहीं मिली थी, तो वो सारे काम अब आपके बनने वाले हैं, जो जातक पढ़ाई कर रहे थे, अपने नौकरी को लेकर बहुत ही सीरियस थे, नौकरी नहीं लेग पा रहे थी, तो उन लोगों को प्राइबेट सेक्टर में मिले, या फिर सरकारी सेक्टर में मिले, नौकरी मिलेगी अवसे, और आपके ग्रहन चत्र डिसाइड करेंगे, कि आप लोगों को नौकरी किन छेतर में देना है, सरकारी में देना है, या फिर प्राइबेट छेतर में देना है, उसी के मित्रों आपकी जो रासी है यह सिंग रासी मतलब होता है शेयर आप लोग जो बिगेवस की तरह होते हैं इसलिए आप लोगों को महनत ज्यादा करना पड़ता है और संकट और परेशानिया भी ज्यादा देखने को मिलते हैं आप लोग अपने जीवन में परेशान ज्यादा होंगे क्योंकि आपका रासी सिंग है सिंग मतलब होता है सेर कोई आम रासी नहीं है आप इसलिए आप लोगों को चारो तरब से परेशानिया मिल सकती है चारो तरब से संकट मिल सकते आपका प्यार धोखा देकर चला जाएगा ये भी एक परेशानी आपका खास मित्र आपको धोका देगा उस वक्त धोका देगा जब आप बहुत बड़ी सफलता पाने वाले होंगे और वही पर आपका दोस्त आपसे जलेगा और आप लोगों को साथ नहीं देगा तो उस वक्त आपको धोका मिलेगा और उसे के साथ साथ कभी कभी आप लोग महिनत करेंगे सफलता नहीं मिलेगा आपका दोस्त महिनत करेगा सफलता तुरंट मिल जाएगी लेकिन आप उसी तरह और उसी काम को उसी हिसाब से करेंगे लेकिन सफलता नहीं मिलेगी आपका पैसा डूप जाएगा आप महिनत करेंगे महिनत बेकार में चली जाएगी क्यों मतलब होता है सेर इसलिए आप लोगों को चारो तरफ से परेसानिया देखिनों को मिलेंगी आप लोगों को चारो तरफ से संकट मिलेंगे आपके जीवन में बहुत भयंकर परेसानिया आएंगी बिजनेस करियर में आप लोगों को सफलता नहीं मिलेगी परहाई करेंगे नव अगनी की तरह मेहनत करो, अगनी की तरह तपो, अगनी की तरह जलो, तब जाकर अगर आप लोगों को सफलता मिलेगी, तब हम आपको सफलता देंगी, क्योंकि अगनी तर तु जो है, यह चाहता है आप अगनी की तरह तपें, अगनी की तरह जलें, और उसके बाद आप लोग मेहनत ज्यादा करते हैं संगर्स ज्यादा करते हैं सफलता लेट में मिलती है सफलता जल्दी मिलती नहीं है तो मित्रो आप लोग साउधानी बर्त लेना और अगर आप सफलता जल्दी पाना चाहते हैं तो आप लोग अपने काम के पीछे अपने के पीछे लगन से मेहनत करें और मेहनत करने के बाद आप लोग अपने काम को छोड़े ना क्योंकि अक्सर लोग परेसान हो जाते हैं सफलता नहीं मिलते हैं और अपने काम को छोड़ कर भाग जाते हैं तो ऐसी गलती मत करना सफलता अवस्य मिलेगी मित्रो मिलकर रहेगी किसी के बाप में इतनी हिम्मत न लिखाए इसलिए आप लोगों को बहुत भयंकर लाब मिलेगा जम मिलेगा शूरी बगवान जब लाब देंगे तो बहुत बड़ी लाब देंगे बहुत बड़ा आप लोगों को सफलता मिलेगी तुमित्रो वीडियो को लाइक करें